इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Amnurite Beta दस बटा चालीस ई आर टैबलेट माइग्रेन के इलाज में इस्तेमाल की जाने वाली दो दवाओं का मिश्रण है। यह मस्तिष्क में रासायनिक मैसेंजर के स्तर को बढ़ाकर काम करता है जो दर्द से राहत देने में मदद करता है। यह आपके मूड को बेहतर करने में मदद करता है और मस्तिष्क में नसों को आराम देता है। Amnurite Beta दस बटा चालीस ई आर टैबलेट को खाली पेट लेना चाहिए। हालांकि ब्लड में इस दवा के समान लेवल को बनाए रखने के लिए इसे हर दिन एक तय समय पर लेने की सलाह दी जाती है। अगर आप कोई खुराक लेना भूल गए हैं तो जैसे ही आपको याद आए उसे ले लें। अगर आप बेहतर महसूस करने लगे हैं तब भी किसी भी स्थिति में अपनी खुराक न छोड़ें और इलाज का कोर्स पूरा करें। यह आवश्यक है कि इस दवा को अचानक से लेना बंद न किया जाए क्योंकि इससे आपके लक्षण और भी गंभीर हो सकते हैं। Some common side effects of this medicine include sedation, fatigue, slow heart rate, insomnia, यानी कि difficulty in sleeping, tiredness, blurred vision, dryness in mouth, difficulty in urination, constipation, nightmares and cold extremities. इससे चक्कर और नींद आने की समस्या हो सकती है, इसलिए गाड़ी चलाना या ऐसा कोई काम न करें जिसमें बहुत ध्यान या एकाग्रता की ज़रूरत हो। जब तक आप यह न जान लें कि यह दवा आप पर कैसा असर डालती है। हालांकि ये अस्थायी हैं और आमतौर पर अपने आप ही ठीक हो जाते हैं। अगर ये कम नहीं होते हैं या आपको परेशान करते हैं तो कृपया अपने डॉक्टर से परामर्श लें। आपको Amnurite Beta दस बटा चालीस ई आर टैबलेट लेते समय शराब के सेवन से बचना चाहिए क्योंकि इससे कुछ साइड इफ़ेक्ट अधिक हो सकते हैं। इस दवा से वजन भी बढ़ सकता है, इसलिए स्वस्थ संतुलित आहार खाएं, उच्च कैलोरी वाले खाद्य पदार्थ खाने से बचें और नियमित रूप से व्यायाम करें। अगर आपके मूड या व्यवहार में कोई असामान्य बदलाव होता है, आप में नए या बिगड़ते जा रहे अवसाद या आत्मघाती विचार या व्यवहार के लक्षण दिखें तो अपने डॉक्टर को बताएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।